Hello everyone, greetings from Dr Rashmi's homeopathy. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ornithogalum umbellatum नाम की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। ये जो दवा होती है ये गंभीर पेट की समस्याओं के लिए दिया जाता है। जो समस्याएँ बहुत लंबे समय से चल रही हैं, क्रॉनिक टाइम से चल रही हैं, 10 से 12 साल से आपके पेट की समस्या ठीक नहीं हुई है, इंडाइजेशन रहता है, फ्लैटुलेंस रहता है, गैस्ट्राइटिस के साथ में अब वो गैस्ट्रिक अल्सर में बदल चुका है, even in cases of cancer of stomach and intestine, वहां पर भी ये दवा दी जाता है। तो इस दवा को लेने के लिए सबसे ज़रूरी है कि इसको हम पूरी तरह से समझें, इसके सारे सिम्टम्स को जानें, उसके बाद ही इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। ये जो दवा ऑर्निथोगैलम अम्बलेटम होती है, इसको स्टार ऑफ बेथलहम भी कहा जाता है। इसके कुछ और नाम भी हैं, जैसे इलेवन ओ क्लॉक लेडी है, ग्रास लिली भी बोला जाता है। तो ये सारे नामों से ये दवा जानी जाती है। ऑर्निथोगैलम एक तरह से आपके पेट को सेट करने वाली दवा है। बहुत लंबे समय से आपको पेट की समस्या बनी हुई है, खा पी आप सही से पाते नहीं हैं, जो भी खाते हैं वापस आने जैसा लगता है, या खाना देखने के बाद आपको बहुत नाउजिया सा फील होता है, आपको ऐसा लगता है कि उल्टी आ जाएगी, मछली होने लगती है, तब इस दवा का प्रयोग किया जा सकता है। जो main seat of sphere of action होता है ऑर्निथोगैलम का, वो होता है पाइलोरस पर। अब वो पाइलोरस पोर्शन होता है आपके पेट का जो पोर्शन, जो पाउच लाइक स्ट्रक्चर जब बाहर वो डूडोनम की तरफ जाने लगता है, जिसको हम एक कंस्ट्रक्टर सा पोर्शन होता है, वहां पर इस दवा का एक्शन होता है। तो जब कोई भी इंसान जब खाना खाता है, जब खाना उस एरिया से निकलना शुरू होता है तो उसको एक्सट्रीम पेन होता है, बहुत ज़्यादा दर्द होता है, ऐसा लगता है कि वहां से आग उठ रही है ऊपर की तरफ। तो ये मेन इसका जो काम होता है इस दवा को, इसी जो आग है, इसी जो दर्द होता है, उसी को शांत करने के लिए होता है। क्योंकि खाना इसमें बार बार ऊपर की तरफ आता है, अच्छे से जो पाइलोरस एंडिंग होती है पेट की, वहां से नीचे नहीं जा पाता है, बार बार खाना ऊपर की तरफ आता है, इसीलिए बार बार उसको गैस्ट्राइटिस हो जाता है। और अगर गैस्ट्राइटिस लंबे समय तक ठीक नहीं किया जाता है तो वो अल्सर में बदल जाता है। ये जो अल्सर होते हैं, इसमें जो पेशेंट होता है उसको कॉफ़ी ग्राउंड वॉमिटिंग होती है। उसको जो वॉमिट वो करता है बिल्कुल कॉफ़ी के कलर का फ्लूइड या मिक्स्ड फूड के साथ वो निकलता है, बहुत ज़्यादा फाउल स्मेलिंग होता है। इवन जब डकार आती है, डकार भी बहुत ज़्यादा फाउल स्मेलिंग होती है, क्योंकि पेट में जो खाना होता है वो पच नहीं रहा होता, वो सड़ रहा होता है। उसके कारण फाउल स्मेलिंग, फ्लैचुलेंस बहुत ज़्यादा होती है, डकार बहुत ज़्यादा होती है, गैस्ट्रिक अल्सर, गैस्ट्राइटिस, ये सारी प्रॉब्लम्स में ये दवा काम आती है। ये जो दवा होती है, मैंने बताया कि छोटी मोटी प्रॉब्लम्स के लिए नहीं ली जाती है, लेकिन अगर लंबे समय से कोई बीमारी आपकी ठीक नहीं हो रही है, पेट की बीमारी आपकी सही नहीं हो रही है, तब आप इस दवा को ले सकते हैं।
दूसरा इस दवा का काम होता है आपके सीकम पर, यानी जो आपकी जो लार्ज इंटेस्टाइन जहां से शुरू होती है वहां पर इस दवा का एक्शन होता है। कैंसर ऑफ सीकम के केस में भी ये दवा काफी उपयोगी है। जो एक कॉन्डोरंगो दवा है वो भी काफी ज्यादा उपयोगी होती है। ये भी दवा कैंसर के केसेस में अगर अल्सर के बाद वो कैंसर में बदलने का चांसेस रहता है वहां पर दिया जा सकता है। एच पाइलोरी का इन्फेक्शन बार बार आपको आ जाता है, वहां पर इस दवा को दिया जा सकता है। इसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट इसका असर ये होता है कि जब पेशेंट वॉमिट कर देता है तो उसके बाद बहुत ज़्यादा एग्जॉस्टेड फील करता है, बहुत ज़्यादा वीक फील करता है और बहुत दिनों तक उसको खाना खाने का मन नहीं करता है। तो लॉस ऑफ एपेटाइट को रीस्टोर करने के लिए, एनोरेक्सिया के लिए भी ये दवा अच्छी है, क्योंकि आपकी जो भूख है वो ठीक से लगने शुरू हो जाएगी, जो अल्सर्स होते हैं उसके ऊपर परतें जमनी शुरू हो जाएंगी, म्यूकस मेम्ब्रेन की लाइनिंग दोबारा से उसमें बनने लग जाएंगी, तब आपका जो एपेटाइट होगा वो इम्प्रूव होगा। एपेटाइट इंप्रूव होगा तो आपको वेट गेन भी होने का चांसेस बन जाएगा। इसके अलावा इसका एक प्रयोग होता है ब्रीदिंग प्रॉब्लम में। अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही है, एकदम सांस खींच खींच के लेना पड़ रहा है, तभी भी ये दवा दिया जा सकता है। बिल्कुल इसका वैसे ही काम होता है जैसे वेनेडियम होम्योपैथिक मेडिसिन में होता है। वेनेडियम में भी ऑक्सीजनेशन ऑफ द ब्लड बढ़ता है उस दवा को लेने से। सेम ये काम करती है, जो ब्लड में ऑक्सीजन है उसकी क्वांटिटी बढ़ाती है, इसलिए आपको सांस लेकर खींच खींच के लेने की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे अनीमिक जो पेशेंट्स होते हैं उनके अंदर बहुत जल्दी सांस घुटने लगती है, कोई भी एक्सर्शन कर लिया, सीढ़ियां चढ़ ली या कोई दूसरा काम कर लिया जिसमें ताकत लगती है, उसमें सांस तेज तेज से चलने लगती है, जैसा लगता है कि सांस रुक जाएगी या लैक ऑफ ऑक्सीजन होने लग जाता है, तो उस केस में तो अच्छी तरह से ब्लड की में सप्लाई ऑक्सीजन की कर पाती है, तो ये दवा इस केस में भी उपयोगी है। तो ब्रीदिंग के इश्यूज में अगर आप लैक ऑफ ऑक्सीजन एक वजह बन रही है तो वहां पे भी दवा लिया जा सकता है। पैल्पिटेशन के केस में, क्योंकि ये ट्राइग्लिसराइड्स को डिक्रीज करने के लिए भी अच्छी दवा है। ट्राइग्लिसराइड्स को डिक्रीज करने की दूसरी जो दवा है वो एलियम सीपा है, एलियम सटाइवा है, और यह दवा भी ट्राइग्लिसराइड्स को कम करती है, यानी खून की नलियों को साफ करती है, ब्लड का फ्लो अच्छा रहता है, उससे आपको घबराहट, पैल्पिटेशन, एंग्जाइटी टाइप की जो हार्ट से कॉन्सेंट्रेटेड चीजें हैं, हार्ट के ऊपर जो डायरेक्टेड सिम्टम्स होते हैं उसको भी ये रिड्यूस करती है। तो ऑर्निथोगैलम एक तरह से स्टमक टॉनिक है, साथ के साथ कुछ एडिशनल सिम्टम्स भी हैं जिसमें इसका प्रयोग बहुत अच्छा रहता है। अगर हम इसकी मोडालिटीज की बात करें तो इसके जो दर्द होते हैं वो रात में बढ़ते हैं। पेशेंट खा पी करके आराम से सोता है, एकदम से रात में बहुत severe pain at the pylorus end उसको महसूस होता है, चेस्ट की तरफ उसको दर्द बहुत तेज होता है, ये हार्ट की तरफ भी उसको फील हो सकता है। कई बार कंफ्यूजन भी हो जाती है कि ये तकलीफ हो रही है, ये हार्ट पेन है कि पेट से रिलेटेड कोई समस्या है। तो लेफ्ट साइडेड पेन रहता है, मिड ऑफ द नाइट में इसका स्टार्ट होता है। ठंड से दर्द और ज़्यादा बढ़ सकता है, सर्दियों के मौसम में ये दर्द और ज़्यादा फ्रीक्वेंट हो जाते हैं। ये सारे इंडिकेशंस होते हैं।
पेशेंट को गरम गरम खा के या गरम चीजें, दूध पी के, गरम पानी से कोई भी गरम चीज लेता है तो उससे उसको बेटर महसूस होता है। तो ऑर्निथोगैलम के ये सारे इंडिकेशंस होते हैं। छोटी मोटी बीमारियों में आप इस दवा को नहीं लें, लेकिन अगर कोई गंभीर समस्या जो बहुत दवाई लेने के बाद भी ठीक नहीं हो रही तब आप इस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। मेरा क्लिनिकल एक्सपीरियंस आईबीएस के साथ भी बहुत अच्छा है। जो आईबीएस के केस में बार बार कॉन्स्टिपेशन, बार बार डायरिया हो रही है, तो उस केस में भी आ, हम ऑर्निथोगैलम का प्रयोग कर सकते हैं। एक एपेटाइट जो बूस्टर का काम करती है और साथ में डाइजेशन में भी ये हेल्प करती है। एक इंपॉर्टेंट इंडिकेशन है कि ये एज अ डायूरेटिक काम करती है। शरीर में कोई भी फ्लूइड रिटेंशन अगर हो रही है, सूजिश हो रही है, एंकल में सूजिश हो रही है, या शरीर में ऐसा लग रहा है कि पूरा शरीर सूजा जा रहा है, पूरा अच्छे से क्लियर आउट नहीं हो रहा है, यूरिन की मात्रा उतनी अच्छी नहीं हो रही जितना आप पानी पी रहे हैं, तो ये एक डायूरेटिक का काम करती है, आपके शरीर से सारी गंदगी बाहर निकालती है, बिल्कुल वैसा ही जैसे बोराविया डिफ्यूजा करती है। तो एक अगर आपके शरीर में सूजिश रहती है, एंकल में सूजन रहती है, अडीमा रहता है, चेहरे के चेहरे पे सूजिश रहती है, आंखों के नीचे आपको जो स्वेलिंग दिखती है, तो उस केसेस में भी आप इस दवा को ले सकते हैं। तो एनासार्का है, एडीमा है, प्लूरिसी है, कोई भी शरीर में पानी भर रहा है तो तभी भी आप इस दवा को ले सकते हैं। सारी इंडिकेशंस हैं ऑर्निथोगैलम अम्बलेटम होम्योपैथिक मेडिसिन की। जो मेन डायरेक्शन होता है इसका स्टमक पे ही होता है, पाइलोरस एंड पे। अगर गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम पहले कभी रहा है, एच पाइलोरी कभी रहा है, गैस्ट्राइटिस रहा है, गैस्ट्रिक अल्सर्स रहे हैं, इवन फूड पाइप में अल्सर्स यानी ईसोफेजियल अल्सर्स रहे हैं, उसके दर्द को शांत करने के लिए ये दवा सबसे बेहतरीन दवा होती है। कोई भी एंटासिड्स लेने की भी आपको जरूरत नहीं पड़ती है। इस दवा को आप लीजिए मदर टिंचर फॉर्म में, आधे गिलास पानी में 10 से 20 बूंदे मिला करके दिन में 3 बार रेगुलर लेना है। अगर आप अचानक से दर्द उठ गया, अचानक से आपको सिम्टम्स बढ़ गए, तभी भी एट एन इमरजेंसी बेसिस भी आप इस दवा को ले सकते हैं। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी ऑर्निथोगैलम होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में। ये दवा बहुत ही इजीली अवेलेबल तो अभी नहीं है, ऑनलाइन बिल्कुल मिल जाती है। आप इस दवा को ऑनलाइन लेकर के यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं। अगर हम ड्यूरेशन की बात करें तो इसको 30 से 40-50 दिन तक आप यूज कर सकते हैं। और ये दवा सबके लिए सूटेबल है, कोई भी मेडिकेशंस आपकी चल रही हैं, कोई भी एज में आप हैं, तब आप इसको ले सकते हैं। और बच्चों को अगर देना है या अगर ब्रेस्ट फीडिंग लेडीज हैं या प्रेग्नेंट लेडीज हैं तो डॉक्टर से मिलकर के इस दवा को स्टार्ट करें। अगर आप मुझसे डायरेक्टली बात करना चाहते हैं तो कॉल मी फॉर आपका यूज कर सकते हैं, जिसकी बाकी की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। अगर आप मेरे साथ जूम या फोन कंसल्टेशन बुक करना चाहते हैं तो आप इसके लिए क्लिनिक के नंबर seven zero one seven double nine one nine four zero पर व्हाट्सएप करके आप अपना स्लॉट खुद से बुक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने इंस्टा पर फॉलो नहीं किया है तो डिस्क्रिप्शन में डिटेल्स हैं, आप मुझे इंस्टा पे भी फॉलो कर सकते हैं। Wishing you very good health. Thanks for watching.